अब हम लोग देखेंगे BICONDITIONAL और डबल इम्प्लीकेशन के बारे में। ये टॉपिक भी बहुत इंपॉर्टेंट है और इसमें भी काफी बारी gate में क्वेश्चन आया है, तो इसको बहुत आराम से और बहुत ध्यान से समझना। मैं बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करूंगा और धीरे-धीरे आपकी फाउंडेशन को स्ट्रॉन्ग करते हुए डिटेल में जाऊंगा मैं इस टॉपिक में, ठीक है। ओके, देखो, अ, पहली बात तो हमें सिंबल पता होना चाहिए, पी डबल इम्प्लीकेशन क्यू या BICONDITIONAL क्यू को हम लोग इस टाइप से रिप्रेजेंट कराते हैं, ठीक है। ट्रूथ टेबल पे आते हैं अब हम लोग, false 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 true true false true true, है ना। तो पी डबल इम्प्लीकेशन क्यू की ट्रूथ टेबल कैसी होती थी, ट्रू ट्रू फॉल्स फॉल्स, है ना। जब दोनों सेम है तो आंसर ट्रू है, जब दोनों डिफरेंट है तो आंसर फॉल्स है। ओके, तो अगर आप बुलियन अलजेब्रा से आपको थोड़ा थोड़ा याद आ रहा होगा, मैंने आपको बताया था कि double implication is nothing but your X nor only, है ना। तो एक बार बुलियन अलजेब्रा के हिसाब से भी देखते हैं, फिर थोड़ा सा और मैं इसमें Logic में आ जाऊंगा। देखो, जैसे हम लोग लिखें zero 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 one one zero one one, ये मैं आपको काफी बार बता चुका हूँ। अगर जीरो वन वाली ट्रूथ टेबल चल रही है तो वो बुलियन अलजेब्रा की है, ट्रू फॉल्स वाली चल रही है तो वो Logic की है, ठीक है। अच्छा, तो P X nor Q was what, one zero zero one, है ना, सेम। जब दोनों सेम है तो आंसर वन है, जब दोनों डिफरेंट है तो आंसर जीरो है। तो यही एक्स नॉर और यही एक किस्म से हमारा एक्स, एक्स नॉर और BICONDITIONAL बोथ आर सेम, ठीक है। एक्स नॉर हमारा, अ, बुलियन अलजेब्रा का मतलब ऑपरेटर है और BICONDITIONAL हमारा Logic ऑपरेटर है। अच्छा, अब और देखो, अगर हम यहाँ पे ये भी कहें आपको कि पी एक्स और क्यू का बार कर लो आप, तो वो क्या होएगा, आई थिंक आप समझ पा रहे होगे, क्योंकि एक्स और क्या होता था, जब दोनों डिफरेंट होते थे तो वन, और जब दोनों जीरो हो, जब दोनों सेम होते थे तो आंसर जीरो आता था, है ना। एक्स और कैसे होता था आपको याद आ रहा होगा, जीरो वन वन जीरो, तो अब बार लगा रहे हैं हम उसका मतलब उल्टा कर रहे हैं, तो that will be one zero zero one, ठीक है। तो ये भी एकदम सेम है भाई। अच्छा, और क्या देख सकते हैं हम लोग, और हम देख सकते हैं जैसे ये देखो, आ, इसको हम लिख के भी दिखा देते हैं आपको, P X nor Q will be equal to P bar Q bar plus में पी क्यू, ठीक है, ओके। और या फिर हम ऐसे भी कह सकते थे not of P Q bar plus में या पूरे पे बार लगा देंगे पी बार क्यू, ऐसे बार लगा देते हैं, ठीक है। ये भी बोल सकते हैं हम लोग एक्स नॉर को, ठीक है। तो ये सब सेम टू सेम चलेगा। अब इसको Logic में हम बड़े आराम से लिख देंगे। Logic में हम इसको कैसे लिखेंगे भाई, P dash and Q dash और P and Q like this, ठीक है। और इस चीज को हम लोग कैसे लिखेंगे, not of P and not Q या क्यू डैश, आप कुछ भी बोल सकते हैं, मतलब चलो मैं क्यू डैश बोल देता हूँ, इट हार्डली मैटर्स। या चलो ऐसे नॉट लगा रहे हैं तो हम लोग ऐसे लिखते हैं, ठीक है, पी एंड नॉट क्यू और not P and Q, ठीक है, और ऐसे लाइक दिस, ठीक है। तो इस टाइप से भी लिख सकते थे। अच्छा, और क्या वे आउट था? अगर ये तो हमने एसओपी में लिखा है ना, पीओएस में भी हम लोग लिख सकते थे। तो पीओएस में हम लोग कैसे लिखते हैं भाई? पीओएस में हम लोग लिखते हैं लाइक दिस, जहां जहां जीरो है वो वो टर्म हमें लिखनी होती थी। तो पी बार प्लस में क्यू डॉट पी प्लस में क्यू बार, ठीक है, ओके। तो ये हो जाता हमारे पास मतलब पीओएस में। तो Logic में हम लोग इसको कैसे लिखते हैं? Logic में आप गेस कर पा रहे होगे पी डैश और क्यू एंड पी और क्यू डैश, ठीक है। अच्छा, और क्या वे आउट था? और हम ऐसे भी कह सकते थे, नॉट लगा देते, जहां जहां वन है वो वाली मैक्स टर्म लिख लेते और पूरे पे नॉट लगा देते हैं ना, जहां जहां वन है वो मैक्स टर्म लिखो और पूरे पे नॉट लगा दो, मतलब P plus Q dot P bar plus Q bar का पूरा बार, है ना, लाइक दिस। और इसको हम लोग Logic में कैसे लिख सकते थे? Logic में हम लोग नॉट करके लिख देते, नॉट पी और Q and not P और नॉट क्यू, लाइक दिस, ठीक है। तो आप समझ रहे हो बहुत सारे वे है हमारे पास इसको दिखाने के। अच्छा, Logic में भी एक बहुत अच्छा तरीका है, मैं आपको Logic में भी अभी वे दिखाता हूं, बट फिलहाल आप समझ पा रहे हो पी डबल इम्प्लीकेशन क्यू को हम कैसे कैसे दिखा सकते हैं। देखो, पी डबल इम्प्लीकेशन क्यू को हम एक्सनोर की टाइप से भी दिखा सकते हैं, मतलब अगर हम लोग बुलियन अलजेब्रा की बात करें तो इस टाइप से भी या इस टाइप से Logic में लिखेंगे तो ये दो वेज आ गए। अच्छा, तीसरा तरीका हमारे पास क्या है, मैं लिख लेता हूँ। देखो, first way, second way, third way फिर हमने पीओएस की तरफ से देखा, और फोर्थ वे ये हो गया, ठीक है। तो बहुत सारे वेज हैं एक ही ऑपरेटर डबल इम्प्लीकेशन को दिखाने के, ठीक है। अच्छा, अब Logic में देखो, मैं आपको एक, एक वे और दिखाता हूँ, that is again very very important और बहुत ईजी है वो। मैं इसको हटा रहा हूँ अब। देखो, Logic में हम लोग एक तरीका और है जिससे हम दिखा सकते थे, दैट इज, आप मुझे बताओ P implies Q क्या होगा भाई? P implies Q होगा ट्रू ट्रू फॉल्स ट्रू, है ना। Q implies P क्या होगा? Q implies P will be what? Q implies P will be true false true true, है ना। तो P implies Q and Q implies P, ये बताना मुझे, that will be true false false true. आप चेक करो, देखो एकदम यही आएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, P double implication Q is nothing but P implies Q and Q implies P, है ना। तो हम क्या कह सकते हैं यहाँ से, ये दोनों इक्विवेलेंट है ना, तो हम क्या कह सकते हैं कि if P implies Q and its converse, and its converse, converse क्या होता है भाई, Q implies P, both are true, both are true then we have P double implication Q, ठीक है। ओके, तो बहुत सारे वेज हैं, एक एक करके मैं आपको वेज दिखा रहा हूं ताकि आपको चीजें माइंड में फिट हो जाएं, ठीक है। This is one of the, मतलब another way that is also very important way, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम। अब देखो थोड़ा थोड़ा और मैं कन्वर्जन में जो यूज होंगे टर्म्स वो यूज कर, वो दिखाता हूँ आपको। जैसे देखो P से हम रिप्रेजेंट करा सकते हैं कि you can take flight, you can take flight, और Q है you have ticket, you have ticket, ठीक है। तो अब P double implication Q को हम लोग कैसे बोलेंगे, इंग्लिश में हम कैसे कहेंगे? देखो बहुत सारे वेज हैं। पहला वे क्या है, you can take flight, you can take flight if and only if you have ticket, you have ticket, ठीक है। तो जो if and only if है ये हमारा BICONDITIONAL को बताता है भाई, ठीक है। That is nothing but your biconditional. तो BICONDITIONAL को रिप्रेजेंट कराने का इंग्लिश में एक कीवर्ड हमें क्या समझ में आया, इफ एंड ओनली इफ, ठीक है। अच्छा, और इसको हम ऐसे भी बोल सकते थे कि you can take flight I double F, I double F भी वही होता है, if and only if you have ticket, ठीक है। तो आई डबल एफ भी एक कीवर्ड है डबल इम्प्लीकेशन के लिए। अच्छा, मैं इसको प्रूफ भी करता हूं कि डबल इम्प्लीकेशन के लिए इफ एंड ओनली इफ क्यों चलता है, मैं आपको दिखाता हूं। ये देखो, मैं इसको रब करता हूं, तो थोड़ा सा मैं बोर्ड क्लियर कर लेता हूं, फिर मैं अच्छे से एक एक पॉइंट लिखूंगा, ठीक है। अभी काफी कुछ है इम्प्लीकेशन के अंदर, मतलब सॉरी डबल इम्प्लीकेशन में भी काफी कुछ हमें देखना है, तो हम एक एक करके पॉइंट्स लिखेंगे। तो हमें देखो पहली चीज क्या प्रूव करनी है कि P if and only if, if and only if, P if and only if Q, ठीक है। ओके, तो अब हमें देखना है कि क्या ये P डबल इम्प्लीकेशन Q को क्यों रिप्रेजेंट करवा रहा है। देखो हम इसको ना ब्रेक कर लेते हैं इफ एंड ओनली इफ को, तो हम क्या कह सकते हैं कि P if Q and P only if Q, समझ रहे हो, P if and only if Q है ना, तो हम इसको क्या कह सकते हैं, P if Q and P only if Q, ठीक है। ये इंग्लिश को मैंने बस ऐसे ब्रेक कर लिया सेंटेंस को। तो अब आप मुझे बताओ P if Q क्या होता है भाई, इफ कैसे चलता था, उल्टा, तो मतलब Q implies P, ठीक है। अच्छा, एंड मतलब यही and, P only if Q, only if कैसे चलता था, सीधा, तो मतलब P implies Q। तो अब आप समझ गए होंगे Q implies P है, P implies Q है, तो ऑब्वियसली ये किसके बराबर होगा भाई, ये इक्विवेलेंट हो जाएगा P is biconditional to Q, ठीक है। ओके, तो ये हो गया हमारा इफ एंड ओनली इफ। अच्छा, अब देखो दूसरा वे क्या है इसको रिप्रेजेंट कराने का, आई डबल एफ को हम देख ही चुके हैं, तो हमने क्या क्या देख लिया भाई, इफ एंड ओनली इफ, और दूसरा देख लिया आई डबल एफ। अब मैं आपको थर्ड वे दिखाता हूं। देखो P is necessary and sufficient for Q, ठीक है, ये भी एक वे है। तो हम क्या कह सकते थे कि you can You you can take the flight या you can take the flight is necessary and sufficient for या you have ticket is necessary and sufficient for you have to take you want to take a flight. तो समझ लो कोई ज्यादा इंग्लिश ऐसी बनती नहीं है, रादर ये नेसेसरी और सफिशिएंट वाली बात है ना मैथमेटिक्स में ज्यादा यूज होती है, तो ये इंग्लिश में ज्यादा यूज नहीं होती। तो मैं ऐसे कह सकता था, जैसे इंग्लिश में थोड़ा मैथमेटिक्स में चलते हैं हम लोग, पी हो सकता है कि x is equal to zero और क्यू हो सकता है कि x y is equal to zero. तो हम क्या कह सकते थे कि x is equal to zero is necessary and sufficient for x y is equal to zero. ठीक है, ऑब्वियसली स्टेटमेंट गलत है, ऐसा कोई जरूरी नहीं है, नेसेसरी एंड सफिशिएंट नहीं होता कि अगर x इक्वल टू जीरो हो that is not necessary and sufficient for x y equal to zero, क्योंकि x not equal to zero भी हो सकता है, स्टिल x y zero हो सकता था, क्योंकि y हम जीरो मान सकते थे। ठीक है, वो आप समझ रहे हो, ये ट्रूथ वैल्यू तो इसकी नो डाउट फॉल्स है, बट स्टिल मैंने आपको थोड़ा सा लिख के दिखाया है कि हम लोग कैसे लिख सकते हैं। ठीक है, ओके, तो अब देखो अभी मैं इस चीज को थोड़ा सा और मतलब कोशिश करता हूँ आपको समझाने की कि नेसेसरी एंड सफिशिएंट हम क्यों कह रहे हैं, मतलब हम इस बात का प्रूफ करते हैं कि why we are saying it as necessary and sufficient. तो वही चीज है, हम इसको ब्रेक करेंगे और समझेंगे। ठीक है, मैं इसको हटाता हूँ। देखो तो इसको ब्रेक करेंगे हम लोग, तो हम क्या बोलेंगे भाई, P is necessary for Q and P is sufficient for Q। ठीक है, तो P is necessary for Q हम इसको कैसे रिप्रेजेंट कराएंगे, आपको याद आ रहा होगा नेसेसरी मतलब उल्टा चलता था, उल्टा मतलब Q implies P, है ना, एंड एंड को हमने ऐसे लिख दिया, P is sufficient for Q, sufficient मतलब सीधा चलता था, तो P implies Q। ठीक है, ओके, तो फाइनली वही चीज है, देखो Q implies P आ गया एंड P implies Q आ गया, तो that is nothing but P double implication Q। ठीक है, ओके, तो आई थिंक आप समझ गए होंगे। तो अब थर्ड वे हमारे पास आ गया कि नेसेसरी एंड सफिशिएंट। ठीक है, अच्छा वही बात है, थोड़ा सा रीअरेंज आ सकता है एग्जाम में, मतलब रीअरेंज करके भी आपको दे सकते थे। तो जैसे हम ऐसे लिख सकते थे फॉर पी, चलो मैं एक बार इसको अल-, अलग से लिखता हूँ, चलो ठीक है। देखो नेक्स्ट पॉइंट में हम लिखते हैं, वो फिफ्थ वे आएगा, सॉरी फोर्थ वे आएगा हमारे पास, for Q P is necessary and sufficient. ठीक है, for Q P is necessary and sufficient. तो हम इसको बस वही बात है, इंग्लिश है तो उसको रीअरेंज करके लिख सकते थे क्या, P is necessary and sufficient for Q। तो बस बिल्कुल वही चीज बन के आ जाएगी। तो ये हो गया हमारे पास फोर्थ वे। ठीक है, तो बस और कोई ज्यादा इतना खास इसमें वेज बनते नहीं है डबल इम्प्लीकेशन में। कारण बहुत सिंपल है, कारण मैं आपको बताता हूँ। देखो इम्प्लीकेशन में बहुत सारे वेज थे, क्यों? क्योंकि वहां पे डायरेक्शन वाली प्रॉब्लम आती थी, यहाँ पे ना डायरेक्शन की प्रॉब्लम नहीं होती। मतलब in the sense P implies Q, P double implication Q देखो आप, Q double implication P देखो, और उसके बाद फिर P dash double implication Q dash और Q dash double implication P dash. याद है आपको मैंने आपको चार वेज दिखाए थे, P implies Q, Q implies P, P dash implies Q dash और Q dash implies P dash. तो मैं आपको क्या कहता था कि ये एक दूसरे के कॉन्ट्रा पॉजिटिव हैं, है ना, और इसको ये कॉन्ट्रा पॉजिटिव होता था, ये क्या होता था कन्वर्स, ये क्या होता था इनवर्स। तो कन्वर्स इनवर्स इक्विवेलेंट होते थे और डायरेक्ट और कॉन्ट्रा पॉजिटिव इक्विवेलेंट होते थे। बट यहाँ पे क्या खास बात है, यहाँ पे चारों के चारों इक्विवेलेंट होते हैं, तो all four are equivalent to each other. तो इसलिए यहाँ पे कोई नाम भी नहीं है, तो यहाँ पे भी फिर हमें कोई डायरेक्शन वाला कोई प्रॉब्लम आएगी नहीं। तो इसका मतलब सिंपल क्या है भाई, P, P double implication Q और Q double implication P एकदम सेम होते हैं, हमें कोई फर्क नहीं महसूस होता इनमें, इनमें कोई डायरेक्शन वाला चक्कर नहीं है। मतलब double implication is commutative as well as associative, ये बात आपको याद रखनी है। तो ऑब्वियसली फिर यहाँ पे ज्यादा वेज नहीं बनते, इसलिए यहाँ पे मेरे पास दो तीन वेज ही हैं जो मैंने आपको दिखा दिया, इफ एंड ओनली इफ या आई डबल एफ और नेसेसरी एंड सफिशिएंट, बस और कोई वेज में ज्यादा खास बनता नहीं है। ठीक है, आप समझ गए होंगे। अगर आपको प्रूफ चाहिए तो फटाफट से मैं आपको इस बात को प्रूव करा देता हूँ कि ऐसा क्यों होता है। देखो आप चेक करो, आप ट्रूथ टेबल बना के देखो, आपको अपने आप से समझ में आ जाएगा। P Q, P double implication Q, Q double implication P, P dash double implication Q dash और Q dash double implication P dash. ठीक है, अब देखो false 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 true true false true true, तो आप प्लीज चेक कर सकते हैं। ये देखो P डबल इम्प्लीकेशन Q तो यही आता था। अब Q डबल इम्प्लीकेशन P का मतलब क्या होगा भाई, आई थिंक आप समझ पा रहे होंगे। Q डबल इम्प्लीकेशन P मतलब अब जब दोनों सेम होंगे तो आंसर ट्रू आएगा, जब दोनों फॉल्स होंगे तो आंसर, मतलब दोनों फॉल्स है दोनों ट्रू तो आंसर ट्रू, जब दोनों डिफरेंट होंगे तो आंसर हमारे पास फॉल्स ही आना है। दैट मीन्स आप आराम से चेक कर सकते हो, बिल्कुल सेम टू सेम आएगा ये। और ये चीज बिल्कुल बेसिक है भाई, इसमें मैं क्या प्रूव करूँ आपको। ठीक है, ऐसे ही आप प्लीज इनको भी चेक कर सकते हो। और अगर आपको और देखना है तो मैं आपको ऐसे कह सकता हूँ, ये देखो जब हमने आपको बुलियन अलजेब्रा में एक्सनॉर बताया था तो एक्सनॉर टाइप हम सोच सकते थे, P XNOR Q is obviously same as Q XNOR P, है ना, क्योंकि मैं आपको बताता था कि सिमिलैरिटी ढूंढनी होती थी हमें, है ना। तो P dash XNOR Q dash will also same as P XNOR Q, क्यों? क्योंकि हम क्या कहते थे, P और Q में सिमिलैरिटी ढूंढो या P कॉम्प्लीमेंट और Q कॉम्प्लीमेंट में सिमिलैरिटी ढूंढो, बात एक ही है, है ना। ऐसे ही हम कह सकते थे कि Q dash XNOR P dash, है ना। तो अब देखो जब ये दोनों सेम है तो पक्की बात है ये दोनों भी सेम होंगे और ये भी सेम होंगे, है ना। तो all four are exactly same. तो आई थिंक आप समझ पा रहे होंगे, बहुत बेसिक सी बात है, इसमें मैं बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता आपका, आप चेकिंग कर सकते हैं, that is very very easy. तो obviously all four are four are same, ठीक है, चारों के चारों एकदम सेम, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अब मैं इस चीज को हटाता हूँ। ओके, तो ऑल फोर आर सेम, हमें इसलिए ये ध्यान रखना है, तो इसलिए ज्यादा वेज हमारे पास नहीं बन के आता है इसमें। ओके, चलो अब कुछ कुछ और बातें मैं आपको बताता हूँ। जैसे देखो, अगर मैंने कोई स्टेटमेंट लिखी P is necessary but not sufficient for Q, इसको आप कैसे तोड़ोगे? P is necessary but not sufficient for Q। हम्म, देखो तो पहले तो हम ऐसे इसको ब्रेक करेंगे दो पार्ट्स में। क्या पार्ट्स बनेंगे भाई? P is necessary for Q and P is not sufficient for Q, ठीक है, P is necessary for Q and P is not sufficient for Q। अब P is necessary for Q तो आपको सीधा पता है भाई, Q implies P हो जाएगा क्योंकि नेसेसरी उल्टा चलता था। अच्छा, P is not sufficient for Q, अब यहाँ पे ना आपको थोड़ी सी कंफ्यूजन आ सकती है, तो मैं कंफ्यूजन दूर करता हूँ। देखो मेरे पास दो स्टेटमेंट्स हैं, एक तो है not P is sufficient for Q, sufficient for Q, ठीक है, मैं प्रॉपरली लिखता हूँ, चलो यहाँ जगह नहीं बन रही actually. Not P is sufficient for Q, आप इसको कैसे तोड़ोगे, फिर मैं इस बात पे आऊंगा। Not P is sufficient for Q, तो आप I think समझ पा रहे होंगे, अगर मैं ये नॉट हटा दूं तो क्या बोलोगे, P is sufficient for Q, है ना, और नॉट पी, अब ऐसे पढ़ेंगे ना हम लोग, not P is sufficient for Q, तो not P is sufficient for Q, sufficient सीधा चलता था, तो नॉट पी और क्यू में इंप्लीकेशन ऐसे बन जाएगा ये, ठीक है, तो बेसिकली ऐसे है ये, not P is sufficient for Q। अब ये क्या मतलब हुआ, P is not sufficient for Q। अगर मैं बोलता P is sufficient for Q तो, तो आप बोल देते P implies Q। अगर मैं कहता हूं P is not sufficient for Q, इसका मतलब क्या होगा, एक किस्म से नेगेशन है ना, P is sufficient for Q का, P is sufficient for Q का नेगेशन क्या होगा, P is not sufficient for Q, है ना, तो इस पूरे पे नेगेशन आएगा। तो प्लीज ये चीज ध्यान रखना, ये चीज पेपर में आपको कंफ्यूजन में डाल सकती है कि P is sufficient for Q या P not P is sufficient for Q, दोनों में क्या डिफरेंस है, तो आपको समझ में आना चाहिए। तो फिलहाल P is necessary for Q and P is not sufficient for Q, हम इसको इस टाइप से खोलेंगे, ठीक है। अच्छा, हो सकता है कि आपके पास ये ऑप्शन नजर आया एग्जाम में और हो सकता है कि ये ऑप्शन नजर ना आए, तो नजर नहीं आ रहा आपको ऑप्शन ये, तो फिर वही बात है, सिंप्लीफिकेशन करनी पड़ेगी। आप सिंप्लीफिकेशन बुलियन अलजेब्रा के थ्रू कर सकते हैं, तो मैं फटाफट से करके दिखा देता हूं आपको। Q bar plus P dot P bar plus Q का होल बार, है ना, तो Q bar plus P dot P Q bar, ठीक है। अच्छा, तो अब ये क्या बन के आएगा भाई, पी क्यू बार प्लस में पी क्यू बार, ठीक है ना। देखो पी क्यू बार प्लस में पी क्यू बार, तो that is nothing but P Q bar, ठीक है। तो Logic में हम इसको कैसे, ये आइडेम्पोटेंट लॉ हो गया ना, ओके। तो पी क्यू बार को हम Logic में कैसे लिखेंगे भाई, पी एंड क्यू बार या फिर पी एंड नॉट क्यू, ठीक है, ओके। तो फाइनली ये सिंप्लीफिकेशन करके आए, तो हो सकता है कि ये ऑप्शन भी आपको एग्जाम में मिल जाए, ठीक है, ओके। अच्छा, बस सिमिलरली एक मैं आपको और करा देता हूँ थोड़ा सा, just for the sake of you can say completion of the topic. तो देखो नेक्स्ट क्या होगा, नेक्स्ट होगा कि हम कह सकते थे कि P is, P is sufficient, P is sufficient but not necessary, but not necessary for Q। अच्छा एक बात ये याद रखना, बट को मैं एंड की तरह यूज कर रहा हूं, शायद आपने अभी देखा होगा, क्योंकि Logic में हम बट को एंड की तरह ट्रीट करते हैं। मैं अभी एक वीडियो और बनाऊंगा जिसमें हम लोग आपको कुछ फ्यू टिप्स दूंगा मैं आपको ट्रांसलेशंस करने की, तो उन ट्रांसलेशंस की टिप्स में मैं ये सब चीजें एक्सप्लेन करूंगा कि but is used as and, unless is used as और, nevertheless is used as and, and so on. वो सारी चीजें मैं आपको आराम से एक्सप्लेन करूंगा। तो अभी मैं सिर्फ आप इतना याद कर सकते हैं कि but is used as and only in the logic, ठीक है। तो अब हमने क्या कहा है, P sufficient but not necessary for Q। तो P is sufficient for Q, पहले तो इसको सॉल्व करो। P sufficient for Q मतलब P implies Q, but P is not necessary for Q। तो P is not necessary for Q मतलब एंड हम पहले यहां लगा लेंगे। P is not necessary for Q का मतलब क्या होगा, not Q implies P। आप समझ गए होंगे, P is not necessary for Q, necessary उल्टा चलता है। तो अब वही बात है, ये यहाँ पे ये ध्यान रखना, not P is necessary for Q, not P is necessary for Q, इसको हम लोग कैसे बोलते हैं कि, अ, नेसेसरी उल्टा चलता है, तो not P और Q like this, तो Q implies not P ये होगा, ठीक है। Not P is necessary for Q को हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं, not P लिख लेते, Q लिख लेते, और नेसेसरी उल्टा चलता है तो हमने ऐसे एरो लगा दिया, तो that means Q implies not P होता ये। और अब हमने क्या कहा है, P is not necessary for Q, तो P is not necessary for Q का मतलब क्या होगा, P is necessary for Q का negation, P is necessary for Q का नेगेशन, तो P is necessary for Q हम कैसे लिखते हैं, Q implies P, और उसका हमने नेगेशन कर दिया, ठीक है। ओके, तो बस वही बात है, ऐसा ऑप्शन आपको पेपर में नजर आ सकता है, नहीं आ रहा तो प्लीज इसको सॉल्व कर लो। तो हम सॉल्व करके दिखा देते हैं आपको एक सेकंड में। P बार प्लस में Q dot Q bar plus में P का होल बार, है ना, तो P बार प्लस में Q dot Q P bar, तो आप इसको सॉल्व करोगे तो क्या बन के आएगा भाई, Q P बार प्लस में Q P bar only, that is nothing but P bar Q only. तो Logic में हमें लिखना होता तो हम क्या बोलते हैं इसको, P डैश एंड Q या not P and Q, ठीक है। ओके, तो आई थिंक आप समझ गए होंगे। अच्छा, अब एक बात थोड़ी सी मैं आपको और बताता हूँ, इस चीज को मैं हटा रहा हूँ, अब थोड़ा सा और एक्सप्लेन करता हूँ आपको एक दो बातें। वैसे तो हमने काफी चीजें आगे देखनी है, पूरी computer science में हम ये सब बातें करते रहेंगे, बट थोड़ा सा मैं आपको नॉलेज यहाँ पे देना चाहता हूँ। देखो, जो डबल इम्प्लीकेशन है ना, या BICONDICONAL है, BICONDICONAL जनरली यूज किया जाता है टू वे थ्योरम्स के लिए। टू वे थ्योरम, तो जितनी भी टू वे थ्योरम्स आएंगी हम उसमें BICONDICONAL का यूज करेंगे। और इम्प्लीकेशन किसके लिए यूज की जाती है जी, वन वे थ्योरम्स के लिए, मतलब डायरेक्शन हमारी स्पेसिफाइड होनी चाहिए, ठीक है। तो ये वन वे थ्योरम्स में यूज होती है और double implication two way theorems में यूज होती है। अब टू वे थ्योरम और वन वे थ्योरम क्या होती है भाई? टू वे थ्योरम का मतलब है जो दोनों तरफ से चलेगी, ठीक है। जैसे अगर हम कहें कि Pythagoras theorem x square plus y square is equal to z square, अगर ऐसा है तो हम क्या कह देंगे कि ट्राइंगल हमारा राइट एंगल है। तो देन हम क्या कहते हैं कि, अ, ट्राइंगल इज राइट एंगल, और हम इसको उल्टा भी तो बोलते हैं ना कि if triangle is right angled, if triangle is right angled then x square plus y square is equal to z square. तो ये एक किस्म से टू वे थ्योरम है, ठीक है। तो अगर ये चीज हुई तो ट्राइंगल राइट एंगल होगा, और अगर ट्राइंगल राइट एंगल है तो ये चीज हम बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये बोथ वे चल रहा है, तो इसका मतलब आप समझ पा रहे हो। जैसे आप इसको मान लो P, x square plus y square equal to z square को P मान लो और इसको मान लो Q, तो हम क्या कह रहे हैं, इफ P then Q, मतलब P इंप्लाइज Q भी चल रहा है एंड Q इंप्लाइज P भी चल रहा है, समझ रहे हो ना, क्योंकि ये चीज triangle is right angle will be Q और x square plus y square equal to ये क्या होगा, P होगा, है ना। तो P implies Q and Q implies P दोनों ही चल रहे होंगे, मतलब दोनों तरफ से ऐसे और ऐसे दोनों तरफ चल रहा होगा, तब हम उसको टू वे थ्योरम कहते हैं। तो टू वे थ्योरम्स में जनरली डबल इंप्लीकेशन यूज होता है। तो हम यहाँ पे फिर बोल सकते थे कि x square plus y square is equal to z square if and only if a triangle is right angled, समझ रहे हो। इफ एंड ओनली इफ हम यहाँ पे लगा देंगे। तो इफ एंड ओनली इफ का मतलब क्या है, दोनों तरफ से चलना पड़ेगा। तो अगर आपको इस थ्योरम को प्रूव करना है तो इस थ्योरम को प्रूव करने के लिए आपको दो दो प्रूफ बनाने पड़ेंगे। पहला प्रूफ कि x square plus y square equal to z square, मतलब हम ऐसे बोलेंगे if x square plus y square equal to z square, मतलब अगर ये चीज ट्रू है तो एंगल, तो ट्रायंगल हमारा राइट एंगल होना चाहिए। That is first proof. Second proof क्या होता कि ट्रायंगल इज राइट एंगल्ड, अगर ट्रायंगल राइट एंगल्ड है तो उसमें x square plus y square is equal to z square होना चाहिए था। ये हमारा सेकंड प्रूफ होगा, समझ रहे हो। तो दोनों तरीके से आपको प्रूफ करना पड़ेगा, तब जाके आई डबल एफ वाली थ्योरम प्रूफ होती हैं, अदरवाइज आई डबल एफ वाली थ्योरम प्रूफ नहीं होगी, समझ रहे हो। तो मतलब एक किस्म से प्रूफ अधूरा रहेगा अगर आपने एक तरफ से प्रूफ किया तो, मतलब हमें दोनों तरफ से प्रूफ करना पड़ता है। तो समझ गए होगे आप I think two way theorem का क्या मतलब है। और वन वे थ्योरम में जनरली इंप्लीकेशन यूज होता है, ठीक है। तो वन वे थ्योरम का एग्जाम्पल अगर मैं आपको देना चाहूं तो वन वे थ्योरम्स तो भाई बहुत सारी है, वैसे हम पूरी computer science में पढ़ते रहेंगे, पर एक मेरे माइंड में group theory से आ रही है रिलेटेड। जैसे देखो, अगर हम कहें कि every prime order group, every prime order group is cyclic, ठीक है, तो ये एक वन वे थ्योरम है। वन वे थ्योरम क्यों है, हम इसको ऐसे लिखेंगे कि प्राइम ऑर्डर ग्रुप, मैं ऐसे लिखता हूँ POG, prime order group implies cyclic group CG, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम है, मैं आपको group theory में समझाऊंगा, इसका प्रूफ भी दूंगा, हर एक चीज हम अच्छे से डिटेल में आगे देखेंगे। इस बार gate 2021 में भी क्वेश्चन आया था इस पे, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट थ्योरम है, मैं आपको आगे सिखाऊंगा इसका प्रूफ और सब कुछ, बट फिलहाल आप सिर्फ समझ लो कि इसका मतलब क्या है कि every prime order group is cyclic group, तो हमने इसको इस टाइप से लिख दिया। तो ये एक वन वे थ्योरम है। वन वे थ्योरम क्यों है, इसका मतलब क्या होगा कि अगर प्राइम ऑर्डर ग्रुप है तो वो साइक्लिक होगा, बट इसका मतलब ये नहीं है कि हर एक साइक्लिक ग्रुप प्राइम ऑर्डर का होगा, समझ रहे हो। मतलब हर एक प्राइम ऑर्डर का ग्रुप साइक्लिक ग्रुप तो होगा, ये बात तो कंफर्म है, इसलिए ये वन वे थ्योरम है, मतलब एक डायरेक्शन में चल रही है। But converse is not true. Converse मतलब every cyclic group is prime order, ये बात गलत है। मतलब in the sense cyclic group हमारे पास फोर ऑर्डर का भी हो सकता है, ऑर्डर सिक्स का भी हो सकता है, एंड सो ऑन। ऑर्डर का मतलब होता है number of elements in the group, ठीक है। वो सब चीजें खैर ठीक है, छोड़ो, वो बाद में मैं आपको दिखाता रहूंगा डिटेल में। बट मेन बात आपको ये समझ में आनी चाहिए कि जैसे ये थ्योरम है ना, ये एक वन वे थ्योरम है, तो इसमें काफी ज्यादा ट्रू फॉल्स क्वेश्चन बनते हैं। तो आपसे क्वेश्चन देखो ऐसे पूछ सकता है कि every prime order group is cyclic, true false में पूछ सकता है। हाँ जी, बात बिल्कुल ठीक है। अच्छा, फिर क्या पूछ सकता है कि every cyclic group is of prime order, ये बात बिल्कुल गलत है भाई, है ना, क्योंकि वन वे थ्योरम में उल्टी तो चलेगी नहीं, कन्वर्स इज नॉट ट्रू। अच्छा, और क्या पूछ सकता है कि, अ, if, uh, group is not cyclic, if group is not cyclic then its order is not prime. क्या ये बात ठीक है? हमें ये पता लगाना है। एक ऑप्शन मैं आपको और देता हूं कि if group is not of prime order then it is not cyclic. ठीक है, मैं रफली लिख रहा हूं काफी, प्लीज जो मैं बोल रहा हूं आप लिख लो उसको, ऐसे देख के लिखोगे तो शायद आपको समझ नहीं आएगा। मैं पढ़ देता हूं दोबारा से, मैंने क्या बोला है, if group is not cyclic then it is, uh, then its order is not prime. तो आप पहले इसको चेंज करो, आपको ऐसे समझ नहीं आएगा, वही बात है ना, मैं आपको बताता हूँ कि ट्रू फॉल्स के क्वेश्चन बहुत सारे आ सकते हैं वन वे थ्योरम में और ऐसे आपको समझ नहीं आएंगे, आपको Logic में कन्वर्ट करके देखना पड़ेगा। तो इसका मतलब क्या होगा, आप इसको कन्वर्ट करके देखो, देखो ग्रुप इज नॉट साइक्लिक मतलब not cyclic group, not cyclic group implies order is not prime, मतलब नॉट पीओजी, नॉट पीओजी। ठीक है, अच्छा अब देखो क्या ये दोनों बातें सेम है? हाँ जी बिल्कुल सेम है भाई, ये एक दूसरे के कॉन्ट्रा पॉजिटिव है, है ना। आप इसका कॉन्ट्रा पॉजिटिव करो, देखो सीजी का पहले इसको फ्लिप करेंगे हम, फ्लिप करने के बाद दोनों पे नॉट लगा देंगे, फ्लिप करो नॉट लगा दो, देखो ये बन के आएगा, दैट मींस ये बात बिल्कुल ठीक है। Every, every order of, uh, every prime order group is cyclic, ये बात भी बिल्कुल ठीक है, बट ये बात गलत है, क्यों? क्योंकि ये एक किस्म से कन्वर्स हो गया है ना, कन्वर्स आप समझ पा रहे हो, ये कन्वर्स कैसे है भाई, इसका मतलब है ये every cyclic group CG implies POG, ये बात तो बिल्कुल गलत है भाई, है ना, क्योंकि कन्वर्स इज नॉट ट्रू। अच्छा, और ये क्या कह रहा है भाई, if group is not prime order मतलब not POG implies not CG, है ना। क्या ये बात ठीक है? नहीं, ये बात बिल्कुल ठीक नहीं है, क्योंकि ये इनवर्स है, है ना, तो इनवर्स और कन्वर्स, तो ये तो ठीक नहीं है, सॉरी ये है ना कन्वर्स, हाँ इनवर्स और कन्वर्स ये तो ठीक नहीं है, बट कॉन्ट्रा पॉजिटिव एकदम ठीक है। तो आप समझ गए होंगे कौन सा ट्रू और कौन सा फॉल्स है। तो क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में, which the following is true, MSQ आ सकता है, मल्टी सिलेक्ट क्वेश्चन आ सकता है। तो ये दोनों चीजें ठीक हैं एकदम और ये दोनों गलत हैं, ठीक है, क्योंकि हमें पता है कि डायरेक्ट के इक्विवेलेंट कॉन्ट्रा पॉजिटिव होता है, इनवर्स और कन्वर्स ये एक दूसरे के इक्विवेलेंट होते हैं, है ना, क्योंकि एक दूसरे के कॉन्ट्रा पॉजिटिव होते हैं। तो ठीक है, मैं बार बार नहीं बोलता, बहुत बार मैं आपको पहले ये सब चीजें बता चुका हूँ, ठीक है। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। तो आपको प्लीज ये बात याद रखनी है, वन वे थ्योरम जब भी आएगी तो ट्रू फॉल्स वाले बहुत क्वेश्चंस बनते हैं और काफी बार gate में आते हैं। बट टू वे थ्योरम से ट्रू फॉल्स क्वेश्चन बनते तो हैं, बट वो क्वेश्चन आते नहीं एग्जाम में, क्योंकि वो बहुत सिंपल होते हैं और बहुत बेसिक से होते हैं। जैसे देखो, अगर मैं आपको वही पाइथागोरस थ्योरम वाला एग्जांपल दूं तो आप एक मिनट में उसका आंसर कर पाएंगे। देखो मैं आपको दिखाता हूँ, ओके, ये देखो, जैसे हमने बोला कि X square plus y square is equal to z square if and only if triangle is right angled, ठीक है। तो अब ये इफ एंड ओनली इफ है ना, मतलब दोनों तरफ से चलेगी कि x square plus y square is equal to z square हुआ तो ट्रायंगल राइट एंगल होगा, और अगर ट्रायंगल राइट एंगल है तो x square plus y square is equal to z square होगा। तो इसका मतलब ट्रू ट्रू फॉल्स फॉल्स है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ, मैं यहीं से लिख देता हूँ। इसी थ्योरम को कहने का मैं तरीका ये भी था कि हम ऐसे भी कह सकते थे x square plus y square is not equal to z square if and only if triangle is not right angled, ठीक है, if and only if triangle is not right angled. तो आप समझ पा रहे हो मैं ऐसे क्यों कह, कह पा रहा हूँ? देखो जैसे इसको समझो, ये देखो ये है P, ओके, और ये है Q। तो हम यहां से क्या कह रहे हैं भाई, P डबल इम्प्लीकेशन Q। तो फिर ये क्या है भाई, आप यहां से समझ पा रहे होगे नॉट P, और ये क्या है भाई, नॉट Q, है ना। तो हम क्या कहेंगे, not P double implication not Q। I think आपको याद आ रहा होगा, ये चारों तरीके सेम थे ना। P डबल इम्प्लीकेशन Q बोलो, not P double implication not Q, Q double implication P और not Q double implication not P। मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले प्रूव किया था, चारों तरीके एकदम सेम हैं, तो इसलिए यहाँ पे कोई नाम नहीं होता। लेकिन हम जब इम्प्लीकेशन की बात करते हैं तो वहां पे बोलते हैं हम लोग converse, inverse, contrapositive and so on, but यहाँ पे हम ऐसा कुछ बोल ही नहीं सकते क्योंकि सारे के सारे वेज एक जैसे हैं, है ना। तो इसलिए चाहे आप इस टाइप से बोलो या फिर आप इनको फ्लिप कर करके बोलो, इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, सारे के सारे वेज एकदम सेम है। तो घुमा घुमा के ज्यादा से ज्यादा ट्रू फॉल्स वाले क्वेश्चन में बनाने की कोशिश करता हूँ। तो देखो वर्स्ट केस में क्या क्या पूछ सकता है इसमें, तो मैं ऐसे पूछता हूँ। देखो पहला ऑप्शन देता हूँ मैं आपको कि if x square plus y square is equal to z square then triangle is right angled. हाँ जी, क्या ये बात ठीक है? बिल्कुल ऑब्वियस ही बात है, बिल्कुल ठीक है। क्यों? क्योंकि हम यहाँ पे क्या कहना चाह रहे हैं, देखो P double implication Q true है तो P implies Q true तो होगा ही होगा, क्योंकि दोनों तरफ चल रहा है। अगर P implies Q, Q implies P, आपको याद आ रहा है ना, P डबल इम्प्लीकेशन Q का मतलब क्या होता था भाई, P implies Q and Q implies P, है ना, दोनों तरीके से चलता था, मतलब डायरेक्ट और कन्वर्स दोनों ट्रू होते थे, तब हम कहते थे कि P double implication Q true है। तो अगर P डबल इम्प्लीकेशन ट्रू है, P double implication Q true है, तो P implies Q true तो जरूर होगा ही होगा, और सिमिलरली Q implies P भी ट्रू होगा, होगा ही होगा। तो हम यहाँ पे ये भी कह सकते थे कि if triangle is right angled then x square plus y square is equal to z square. बात बिल्कुल ठीक है भाई, ठीक है। अच्छा, अब क्या कर सकता था मैं इसमें, यहाँ पे अब दोनों को फॉल्स करने की कोशिश करता और दोनों को फॉल्स करके किसी भी डायरेक्शन में लिखूं आंसर एकदम सेम आएगा, कोई फर्क नहीं है, मतलब वो भी ट्रू होगा। लेकिन खास बात क्या याद रखनी है, दोनों पे कॉम्प्लीमेंट होना चाहिए। देखो मैंने दोनों तरीके से लिखा है ना ये, तो दोनों को सीधा सीधा लिखा है, कॉम्प्लीमेंट नहीं किया है। अब दोनों को कॉम्प्लीमेंट करके लिखता हूं। मैं ऐसे बोल सकता था कि x square plus y square is not equal to z square then triangle is not right angled. हाँ जी, बात बिल्कुल ठीक है। क्यों? क्योंकि मैंने दोनों को आप कॉम्प्लीमेंट कर रखा है। तो ये मैंने बोलता ना ट्रू ट्रू फॉल्स फॉल्स, है ना। तो इसका मतलब समझो, देखो यहाँ पे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ये चीज क्या है भाई, पी है, तो हम क्या कहेंगे भाई, not P not P implies not Q, है ना। तो ऑब्वियसली ये चीज ट्रू है। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि not P double implication not Q ये ट्रू है, दोनों साइड से ट्रू है, तो एक साइड से तो पक्की बात है ट्रू होगा ही होगा, है ना। अच्छा, और यहाँ पे ये भी मैं कह सकता था कि if triangle is not right angled then x square plus y square is not equal to z square, ये बात भी बिल्कुल ठीक है, है ना, क्योंकि दोनों पे कॉम्प्लीमेंट है, ये बात याद रखना, या तो दोनों सीधे हो या दोनों पे कॉम्प्लीमेंट हो, बट एक सीधा और एक कॉम्प्लीमेंट हुआ तो गड़बड़ हो जाएगी, तो वो चीज बिल्कुल फॉल्स होएगी। तो जैसे मैं यही लिख के दिखा देता हूँ आपको। अच्छा, पहले इसका मतलब समझो, देखो if triangle is not right angle then x square plus y square is not equal to z square, है ना। तो एक किस्म से ये क्या कहना चाह रहा है, triangle is not right angled, मतलब Q, not Q implies not P। हाँ जी, ये बात भी बिल्कुल ठीक है। क्यों ठीक है? क्योंकि हमें पता है कि not Q double implication not P true होगा, क्योंकि P double implication Q true है, तो obviously not Q double implication not P true होगा, दोनों साइड से ट्रू है तो एक साइड से ट्रू होना ही होना है, ठीक है। तो बहुत सिंपल सी बात है, मैं इसको ज्यादा खींचता नहीं हूँ, आपका टाइम वेस्ट मैं ज्यादा नहीं करता, तो आप समझ गए होंगे मैं यहाँ पे क्या कहना चाह रहा हूँ। अच्छा, बट अगर मैं एक, एक मतलब एक ट्रू और एक फॉल्स रखूं तो मैं फंसूँगा, मतलब एक को कॉम्प्लीमेंट रखूं एक को सीधा रखूं तो गड़बड़ में हो जाएगी। जैसे हम यहाँ पे ये कहें कि if x square plus y square is not equal to z square then triangle is right angle, ये बात बिल्कुल फॉल्स है, है ना। अगर मैं कहूं कि if triangle is right angled then x square plus y square is not equal to z square, ये बात बिल्कुल फॉल्स है। समझ रहे हो, एक सीधा और एक उल्टा मैं करने की कोशिश कर रहा हूं। ऐसे ही अगर मैं कहूं कि if x square plus y square is equal to z square then triangle is not right angled, ये बात बिल्कुल गलत है। तो समझ गए आप, एक ट्रू एक फॉल्स ऐसे नहीं रख सकते, या तो दोनों को ट्रू रखो या दोनों को फॉल्स रखो। तो देख रहे हो बहुत सिंपल होते हैं, ज्यादा टफ नहीं है, इसलिए इस पे ज्यादा क्वेश्चन नहीं आते हैं ट्रू फॉल्स वाले, ठीक है, समझ रहे हो। तो double implication two way theorem होती है, तो इस पे ट्रू फॉल्स के क्वेश्चन बनते हैं, पर बहुत ज्यादा चांस नहीं है कि वो gate में पूछे जाएँगे। बट इंप्लीकेशन में वन, जो कि वन वे थ्योरम होती थी, उसमें ट्रू फॉल्स के क्वेश्चन बहुत बनते हैं, क्योंकि कॉमन सेंस से हम इतनी जल्दी आंसर नहीं कर पाते और वहां पे हम लोग फंस जाते हैं। तो इसलिए मैंने आपको तरीका बता दिया है कि एक तो थ्योरम आपको पता होनी चाहिए जो डायरेक्ट होएगी, तो आप देख लेना कि जो भी कॉन्ट्रा पॉजिटिव वर्जन होगा वो ठीक होगा, बाकी इनवर्स या कन्वर्स वो गलत होंगे, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया है। वैसे तो पूरी computer science में मैंने आपको ये सब पढ़ाना है, वन वे थ्योरम में आपको बहुत सारे दिखाऊँगा, टू वे थ्योरम बहुत सारे दिखाऊँगा, group theory में तो भरी पड़ी है वन वे थ्योरम्स, ठीक है। साइक्लिक ग्रुप्स में बहुत सारी वन वे थ्योरम मैं आपको पढ़ाऊँगा, ऐसे ही अलग अलग टॉपिक्स में हम देखते रहेंगे, ठीक है। तो क्या ठीक है, मैं बहुत ज्यादा नहीं खींचता इसको, तो आपको समझ में आ चुका है कि टू वे थ्योरम्स में ट्रू फॉल्स क्वेश्चन बहुत सारे नहीं बनते हैं, बट वन वे थ्योरम में बहुत सारे ट्रू फॉल्स क्वेश्चन बनते हैं। तो जैसे जैसे बनते जाएँगे, जैसे जैसे हम आगे टॉपिक्स पढ़ते जाएँगे, थ्योरम्स पढ़ते जाएँगे, तो वो मैं आपको दिखाता रहूँगा। Graph theory जैसे आएगी, Graph theory में यूलर ग्राफ आएँगे, हैमिल्टनियन ग्राफ आएँगे, वहां पे two way theorem, one way theorem बहुत सारी आएँगी, तो बहुत जगह पे आएँगे, ठीक है। पूरी computer science में मैं आपको बहुत सारे दिखाऊँगा, ठीक है। चलिए ठीक है, that is more than sufficient.
तो यहाँ पे बस हमारा इम्प्लीकेशन, BICONDITIONAL या डबल इम्प्लीकेशन का टॉपिक कंप्लीट होता है। कुछ कुछ क्वेश्चंस हैं वो मैं फिर नेक्स्ट वीडियो में आपको कवर अप करवाऊंगा। थोड़े प्रैक्टिस क्वेश्चन मैं आपको चाहता हूँ कि करा दूं, थोड़ी आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी, ठीक है, वो नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं। ओके।